ये क्वेश्चन GATE 115 में टू मार्क्स के लिए पूछा गया था। सवाल दिखने में बड़ा और लेंथी जरूर दिख रहा होगा, पर इतना टिपिकल नहीं है सवाल, क्वेश्चन सिंपल है। यहाँ पर इसने बोला है कि एक वन टू एट डी मक्स है, जहाँ पर डी इन आपके पास इनपुट है। अब डी मक्स होता क्या है, इसमें इनपुट एक होता है और आउटपुट कितने होते हैं सर? यहाँ पर अगर वन टू एट करें तो आउटपुट एट होंगे, zero one two three four five six seven, zero one two three four five six seven, ये होते हैं। Now select line, select line इसमें होती है S naught S one and S two. तो सेलेक्ट लाइन जिसमें होगी वो होगी S naught S one and S two. तो यूँ ले लीजिए S two S one S naught. हालांकि इसने ये नहीं बताया कि ऑर्डर क्या होना चाहिए, लेकिन हमको पता है कि S to M S B है, अच्छा लेयर का है, S naught L S B है और एस टू एम एस बी, तो बस ये ऑर्डर हो गया S two S one S naught, ये होता है इसका। तो अब आपको पता होना चाहिए कि जो why not है वो क्या आता है। तो जो why not आएगा सर वो आना चाहिए आउटपुट जो आ रहा है, आउटपुट इसने बोला कि why not बार और वाई सेवन बार लेते हैं, यानी कि जो why not होता है वो तुमको पता है कि sir S two bar S one bar S naught bar होता है, तो why not बार बोल रहा है तो फाइनली उसका भी आंसर पे बार आ जाएगा। Why not क्या होता था, D in into S two bar S one bar S naught bar. आपको पता है S two bar S one bar S naught bar into D N आपको क्या होता है Y naught, S two bar S one bar into S naught into D N क्या होता है वाई वन, फिर वाई टू क्या होता है इस तरह से। और इन पे बार भी लग रहा है तो जो आंसर है उसके ऊपर बार और लगा दो, कोई बड़ी बात नहीं है। अब बहुत से लोगों का डाउट ये होता है कि सर ये बबल भी है फिर बार भी है तो क्या मतलब है। अरे बबल इसलिए बताने के लिए कि ये बार आ रहा है, why not यहाँ पे था तो बबल आ रहा है तो यानी कि why not का बार है, वाई वन और बबल के साथ आउटपुट दे रहा है तो यानी वाई वन का बार देगा। तो आपको पता है कि जो आंसर आना चाहिए इस पर बस एक ही बार बार लेना है, सिंगल बार बार लगाना है आपको, और उससे आपको अपने अलग अलग आंसर मिल जाएंगे यहाँ पर। तो बस आपको पता होना चाहिए कि अब इसने कहा कि जो पी क्यू आर एस है, अब की बार वो जो मैंने वन टू एट डीमक्स है इसको मैंने बनाया है दो टू इंटू फोर डीमक्स से, और उनको कुछ इनपुट देने के लिए मैंने और गेट और इन्वर्टर को यूज में लिया अच्छे से। आपको बता दिया इसने सिर्फ कि पी क्यू आर एस में इनपुट ले रहा हूँ, इन्हीं पे मैं S two S one S naught और डी इन देता हूँ। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन किस ऑर्डर में होगा। पी क्यू आर एस के अंदर मैं क्या देता हूँ, S two D N S naught S one, या किस ऑर्डर में देता हूँ कि मुझे वन टू एट जो डिकोडर है उसका आंसर मिलता रहे, या वन टू एट डीमक्स है उसका आंसर मेरे को मिलता रहे। तो पहले तो आपको वन टू एट डीमक्स के आंसर निकालने आने चाहिए। जैसे कि why not का बार है तो जैसे ये why not का बार आ क्या रहा है तो ये आ रहा है सर डी इन बार, plus S two plus S one plus S naught. ये इस वाई नोट बार का आंसर है। इसी तरह से वाई वन बार का आंसर निकालेंगे, फिर वाई टू बार का आंसर निकालेंगे और इन आंसर को आप, अ, मैच करेंगे अपने इसमें जो आंसर आ रहा है उससे। जैसे यहाँ पे मैं बोलूँ कि वाई नोट का बार का आंसर क्या आएगा, तो यहाँ पर वाई नोट बार का आंसर जो आपको दिख रहा है वो दिख रहा है कि जो एनेबल है वो मेरे लिए यहाँ पर हमेशा आना चाहिए जीरो। तो मैं बोल सकता हूँ कि सर पी प्लस क्यू जो मुझे मिल रहा है वो हमेशा एनेबल पे होना चाहिए, और यहाँ पे आर और एस है, यानी कि मैं बोल सकता हूँ R bar S, R bar S bar, A one bar A naught bar दूंगा तो वाई नोट आएगा मेरे को, और उसके लिए एनेबल हमेशा ऑन रहना चाहिए। एनेबल का बार है तो ये एनेबल का बार हमेशा ऑन रहना चाहिए, यानी कि पी प्लस क्यू का बार रहना चाहिए into R bar S bar. और इस वाली चीज़ को मैं वाई नोट बोलूँगा, इसके ऊपर होल बार लगा दूंगा तो ये वाई नोट का बार होगा। तो वाई नोट का बार आपके पास ये है, इसको मैं मिनिमाइज करने की कोशिश करूँ तो वाई नोट का बार जो आ रहा है इस वाले तरीके में वो आ रहा है पी प्लस क्यू, और यहाँ पर अलग अलग मैं डी मॉर्गन थ्योरम लगाता हूँ, P plus Q plus R plus S. तो ये एग्जैक्ट आंसर आना चाहिए, जबकि आपको आंसर मिल क्या रहा है D in bar S two plus S one plus S naught. तो एक तो आपके पास इक्वेशन ये हो गई, ऐसे फिर वाई वन बार, फिर वाई टू बार, और इससे इक्वेट करके आपको मिल जाएगा लगभग आइडिया कि क्या आंसर इसका आना चाहिए। और वो इवन दो या तीन तक आप जाओगे तो भी आपको नजर आ जाएगा कि किस ऑर्डर में होना चाहिए। तो इस तरह से मैच करना था, तो थोड़ा लेंथी क्वेश्चन है, लेकिन लेंथी क्वेश्चन होने के बावजूद भी इतना दूर तक जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी आपको। अगर आप वाई वन वाई टू तक जाएंगे, फोर चार ऑप्शन आपके पास, तो जो कॉम्बिनेशन है आपके पास आपको पता है कि तीन तक जाते हैं, Y naught bar, Y one bar और वाई टू बार तक, तब तक आपको आंसर मिल जाएगा। पर क्वेश्चन जरूर लेंथी है और इसका पूरा सोल्यूशन अपन देखते हैं। जो हमारे बुकलेट का सोल्यूशन है वो भी बिल्कुल वैसे ही किया गया है। वाई नॉट का बार जो है आपके सामने इस तरह से आ गया, फिर वाई वन बार का आपको खोलना आना चाहिए, Y two bar, Y three bar, Y four bar, Y five bar, Y six bar और वाई सेवन बार। और नाउ अब जो क्वेश्चन की जो फॉर्मेट है उसमें वाई नॉट बार क्या आ रहा है, तो उसका तरीका ये होना चाहिए, तो उससे P plus Q plus R plus S आ रहा है। फिर वाई वन बार क्या आना चाहिए, P plus Q plus R bar plus S आ रहा है। ऐसे ही वाई फोर बार रैंडम लिया लिया तो क्या आना चाहिए, और जब इक्वेट किया तो आंसर ये आ रहा है। तो इक्वेट करना ही पड़ेगा आपको, चार ऑप्शन है, सवाल इसलिए बड़ा हो रहा है, पर फिर भी सवाल टिपिकल नहीं है, सवाल बहुत सिंपल फॉर्मेट था। वन इंटू एट, अ, जो डीमक्स से हम जानते हैं और जो हम डिकोडर का काम धाम है वो भी जानते हैं, तो बस इसको मैच कराना था। और जो डाउट आता है इस क्वेश्चन में बस वो आता है कि ये वाई नॉट का बार और बबल दोनों है, इसका क्या मतलब है। तो वाई नॉट आता है फिर बबल है, इसका मतलब वाई नॉट का बार है। तो बस आपको जो आंसर निकालना है वो वाई नॉट का बार निकालना है। वाई नॉट क्या होता है आप जानते हैं कि सर वाई नॉट होता है S two bar, S one bar, S naught bar into input जो डी इन है। तो यहाँ पे उन सब के साथ वापस लास्ट में एक बार और लगा देना, तो ये वाई नॉट का बार हो जाएगा, सेम वाई वन का बार हो जाएगा, सेम वाई टू का बार हो जाएगा, एंड सो ऑन। तो होपफुली सवाल समझ में आएगा आपको। तो ये सवाल थोड़ा सा बड़ा जरूर है, पर इसका आंसर इस तरह से आपको मिल जाएगा। Thank you.
If you really like the video, please hit the like button, share the video, subscribe to our YouTube channel and press the bell icon for the latest updates. Thank you.